दोस्तों, अभी फाइनली वो कंफर्म डेट आ चुका है, जिस दिन से Maddam Sir आपको साढ़े दस बजे देखने को नहीं मिलेंगे। शायद आपको पता भी लग चुका है और ये भी लगभग हंड्रेड परसेंट कंफर्म है, उसी दिन से आपको Maddam Sir बस एक ही टाइम स्लॉट पे देखने को मिले। और वो एक टाइम स्लॉट कौन सा होगा Maddam Sir के लिए, इसमें कितना बेनिफिट है Maddam Sir के लिए या फिर ये बुरा है, बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए जान लेते हैं। उससे पहले आप चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा Bitu Pur को, ऐसे अपडेट्स आपको आगे भी मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, कल सोनी सबने Good Night India शो का प्रोमो रिलीज कर दिया है कंफर्म टाइमिंग के साथ। रात को साढ़े दस बजे ये हर रोज आपको देखने को मिलेगा सोनी सब पे, जो कि लगभग सबको पहले से ही अंदाजा था। और अगर आपने हमारा ये वीडियो देखा होगा तो आपको भी पहले से ही पता था। तो 24 जनवरी वो तारीख है जिस दिन से शायद Maddam Sir आपको एक ही टाइम स्लॉट पे दिखाया जाएगा, शायद क्या हंड्रेड परसेंट लगा लो। बाकी रही बात Maddam Sir के लिए कौन सा वो एक टाइम स्लॉट दिया जाएगा, ये तो कंफर्म नहीं है, क्योंकि अभी तक Good Night India शो को आने में पच्चीस दिन बाकी है, जो कि आपको तो पता है दो दिनों में शो ऑफ एयर हो जाता है, इतने दिनों में तो काफी कुछ हो सकता है। लेकिन कंफर्म नहीं है तो क्या हुआ, मैं आपको लगभग 99% एक्यूरेसी के साथ ओपिनियन मेरा बता सकता हूँ। एक तो पहला ये हो सकता है Maddam Sir को उसी टाइम स्लॉट पे रखा जा सकता है जो कि अभी दिखा रहा है साढ़े सात बजे, या फिर दूसरा ये हो सकता है Maddam Sir को दस बजे वाला टाइम स्लॉट दिया जाए जो कि तेरह एरो का टाइम स्लॉट है, ये शो ऑफ एयर भी जा रहा है। तो इन दोनों में से पक्का एक ही टाइम स्लॉट मिलेगा Maddam Sir को। बाकी तो आपको पता है सोनी सबके हाथ में है। एक और शो का टाइम स्लॉट अभी आना बाकी है, Maddam Sir का भी टाइम स्लॉट आपको पक्का पता लग जाएगा। Bitu Pur को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो आ रहा है। अभी अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कौन सा वो टाइम स्लॉट Maddam Sir के लिए बेस्ट हो सकता है, अपने हिसाब से नहीं टीआरपी के हिसाब से बताइएगा। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। अभी पक्का कुछ ही देर में मिलते हैं हसीना मलिक का कंफर्म अपडेट लेकर। इस टाइम कंफर्म मिलेंगे, कल टाइम नहीं मिला था तो इसीलिए वीडियो आ नहीं पाया था। तो बाय, मिलते हैं कुछ ही देर में।